ओम श्री साईनाथाय नमः। गुड मॉर्निंग, साई मॉर्निंग। आइए अपने फिर से एक नए दिन की, नई ज़िंदगी की शुरुआत करते हैं। नई ज़िंदगी इसलिए क्योंकि मालिक हमें रोज़ एक नया दिन देता है और नई ज़िंदगी भी देता है। हमें नहीं पता कल हमारे साथ क्या होने वाला है, और अगर एक नया दिन मिला है तो ये भी भगवान की देन है, वो हम पर मेहरबान है, इसीलिए उसे हमने यहाँ पर रखा हुआ है, क्योंकि उसकी मर्ज़ी के बिना हम कुछ नहीं कर सकते। उनकी कृपा होती है, उनकी दया होती है, वो हमारे साथ होते हैं तो हमारा हर काम किसी विघ्न के बिना ही बन जाता है। हमें पता ही नहीं लगता कि जो होने वाला नहीं था वो कैसे हो गया। तो ये उसका आशीर्वाद होता है जो आपको हमेशा संभाल कर रखता है, जो आपकी हर जगह जहाँ पर आप भगवान को याद करते हो या कभी-कभी नहीं भी याद करते हो, फिर भी वो कभी आपको नहीं भूलता, वो हमेशा आपको याद रखता है। हम क्या करते हैं, हम भगवान को फूल चढ़ा देते हैं, फल चढ़ा देते हैं, पैसे चढ़ा देते हैं और उसके बदले ज़िंदगी भर का साथ मांगते हैं। मांगते हैं ना, हम सब मांगते हैं, लेकिन वो क्या माँगता है? वो तो कुछ नहीं माँगता। इसीलिए हमेशा एक चीज़ याद रखिए, भले आप सारा दिन पूजा मत करो, भले आप माला जाप ना करो, भले आप श्री साईं सच्चरित्र भी ना पढ़ो, बस एक चीज़ हमेशा करना कि जब भी उसके पास बैठना ना, तो सिर्फ उसके होकर बैठना। चाहे आप भगवान के पास पाँच मिनट बैठो या दो मिनट, वो पल सिर्फ उसको देना, सिर्फ भगवान से बात करना, सिर्फ उसकी बात करना। यकीन मानना बहुत आनंद आएगा, बहुत ज़्यादा। खुद सोचो, जब आप किसी के घर जाते हो, अगर आप उससे उसकी बात ना करके दूसरों की बातें करो, उसका हाल भी ना पूछो, क्या उसे अच्छा लगेगा? अपने ही काम में व्यस्त रहो, अपने मोबाइल में व्यस्त रहो, आप उनसे बात ही ना करो तो वो कैसा फील करेंगे? या फिर कोई आपके घर आए और वो अपनी मस्ती में मग्न रहे, आपसे कुछ ना कहे तो आपको कैसा लगेगा? अच्छा नहीं लगेगा ना? क्योंकि जब हम किसी के लिए वक्त निकालते हैं तो वो वक्त पूरा उसका होता है, उसके लिए हमें उसके ही बन के रहना पड़ता है उतनी देर तक, फिर चाहे आप दो मिनट रहो या पाँच मिनट। तो इसी प्रकार जब साईं के पास बैठो तो सिर्फ साईं के होकर के बैठो, सब भूल जाओ उस वक्त, सारे काम छोड़ दो, क्योंकि आप अपने मालिक के पास बैठे हो, इस बात को याद रखो। ये वो मालिक है जो आपके नहीं भी काम बन रहे उनको भी बनाने में सक्षम है।
जिनके पीछे आप भागते हो ना, वो आपकी नहीं सुनते। एक बार इसके पीछे भाग कर देखना, दुनिया को आपके पीछे ना भगा दे तो कहना। इतनी शक्ति है प्यार में और भक्ति में और साईं के नाम में। बहुत शक्ति है, आजमाना नहीं, बस महसूस करना। ठीक है, चलिए आज की प्रार्थना शुरू करते हैं। बहुत बातें कर लेती हूँ मैं आपके साथ और मुझे बहुत अच्छा लगता है। बस ये लगता है कि आप सब मेरे सामने बैठे हो और मैं बोलती जा रही हूँ और आप सुनते जा रहे हो। बाबा की तरह आप लोग भी मेरी हर बात को बहुत प्यार से सुनते हो, इसके लिए मुझे बहुत खुशी होती है। एक तो बाबा प्यार से सुनते हैं और ऊपर से आपका प्यार। बहुत धनी हूँ मैं, बहुत अमीर हूँ मैं, जिसके पास इतनी प्यारी फैमिली है और इस फैमिली के मालिक देवा हैं। बहुत धनी हूँ मैं। मैं अपने आप को बहुत खुश किस्मत मानती हूँ कि मेरे पास आप लोग हो। थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए और मेरी ज़िंदगी में मेरी ज़िंदगी बने रहने के लिए। थैंक यू सो मच. तो आइए आज की प्रार्थना शुरू करते हैं और पूरे विश्वास के साथ जिनके भी नाम लिए जाएंगे उनकी मंशा, उनकी मनोकामना खाली तो बिल्कुल नहीं जाएगी। और जो भी हेल्थ प्रॉब्लम है जिनको भी, उनका भी साईं सहारा बनेंगे और बहुत जल्दी आप ठीक हो जाओगे। ठीक है, हिम्मत नहीं हारना, हम भी हैं आपके साथ और हमारे देवा भी हैं। तो आइए आज की प्रार्थना जिन लोगों के लिए की जा रही है देवा, उनके नाम हैं सोनी छिल्लर जी, उनके हस्बैंड रविंद्र जैना अंकल जी, बच्ची प्रणवी, बच्चा अविक, सती साहू जी, करणवीर हांडा जी, पूर्णिमा धामी जी, सत्य देवी जी, रामलाल जी, बेटा परी, बेटी परी, लक्ष्य जी एंड ऑल फैमिलीज़। हे देवा, श्रद्धा की लाज रखना बाबा, इन सबको अच्छी ज़िंदगी देना, इन सब की मनोकामना पूरी करना और इन सबको स्वास्थ्य अच्छा देना। कोई बीमारी ना हो बाबा, कोई परेशानी ना हो, कोई तकलीफ़ ना हो, और अगर तकलीफ़ हो तो उससे लड़ने की शक्ति देना। मन का विश्वास कमज़ोर नहीं होना चाहिए बाबा। और बच्चे अविक का जन्मदिन है, बच्चे को आप सभी ढेर सारा आशीर्वाद दें। हे देवा, आप आशीर्वाद दें और बच्चा खूब तरक्की करे, खूब आगे बढ़े, बहुत नाम कमाए, अपना भी और अपने माता-पिता का भी नाम रोशन करे। इसी आशीर्वाद के साथ हम बच्चे के लिए प्रार्थना करते हैं और आप सभी बच्चे को ढेर सारा आशीर्वाद देना। और बेटा बच्ची परी का आज एग्ज़ाम है, बाबा उसको भी सद्बुद्धि दें और अच्छे मार्क्स के साथ उन्नति करे, अपनी लाइफ में बहुत आगे तक जाए।
सो, आइए, और जो लोग हमसे बड़े हैं, जिनके नाम हैं प्रेयर में, मालिक, उनकी सेहत, उनकी मनोकामना, उनकी जो भी परेशानी हो उसे ख़त्म करके उन्हें अच्छी ज़िंदगी देना और ज़िंदगी में ढेर सारी खुशियों का आगमन हो। प्रार्थना कबूल करना और हम सब के विश्वास को और दृढ़ बना देना मालिक, क्योंकि साईं ने कहा है, मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। ये समाधि हमारे साईनाथ की हमारी हर मंशा को पूरी करेगी, हर मनोकामना पूरी करेगी, लेकिन इसे सिर्फ आपका विश्वास चाहिए। तो चलिए ग्यारह वचनों में, ग्यारह वचनों के साथ अपने अंदर एनर्जी भरते हैं और अपना दिन शुरू करते हैं। कैसे नहीं होगा काम, सब काम बनेगा। हम मेहनत करेंगे और अपने लक्ष्य को हासिल करेंगे। कोई रोक सकता है साईं भक्तों को? नहीं ना? आइए आगे बढ़ते हैं। चलिए ग्यारह वचन पढ़ते हैं। साईनाथ, श्रद्धा की लाज रखना बाबा। जो शिरडी में आएगा, आपद दूर भगाएगा, चढ़े समाधि की सीढ़ी पर, पैर तले दुख की पीढ़ी पर। त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मन में रखना दृढ़ विश्वास, करे समाधि पूरी आस। मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो सत्य पहचानो। मेरी शरण खाली जाए, हो तो कोई मुझे बताए। जैसा भाव रहा जिस जन का, वैसा रूप हुआ मेरे मन का। भार तुम्हारा मुझ पर होगा, वचन न मेरा झूठा होगा। आस सहायता लो भरपूर, जो मांगा वो नहीं है दूर। मुझ में लीन वचन मन काया, उसका ऋण ना कभी चुकाया। धन्य धन्य वह भक्त अनन्य, मेरी शरण तज जिसे न अन्य। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। आप सभी का दिन शुभ हो, मंगलमय हो। ओम साई राम, जय साई राम।